स्टार्ट दो प्रकुक्षे आज अजका जो लेक्षर रहेगा उसी से रिलेटेड है तो उसके पहले दो लेक्षर देखें उसके बाद ही ये लेक्षर देखना स्टार्ट करें वैसे पर मैं थोड़ा बहुत आपको रिवाईस करने ही वाली हुँ तो स्टार्ट करते हैं without wasting time आजका लेक स्टार्ट किया हैं Hello everyone शुती बचो बहुत कम स्टूड़न्ट है लाइव है ना जरा लिंक शेर कर दो सब लोक। लिंक शेर कर दो दिलिप नमस्ते अ लिंक शेर करो जरा बच्छो और भी स्टूडंस आने चाहिए लाइव है ना स्टूडंट इंक्रीज नहीं हो रहे स्टूडंट इंक्रीज होने दो है ना हाई निहा हाई प्रेती न्यांदेव हाई सानिका येस सावरव हाई प्रियंका प्रियंका माई नेम इस मीनाक्षी हेलो एवड़िवन हेलो ओके तो बच्छो स्टार्ट करें आज का सेशन स्टार्ट करते हैं चलो है ना तो देखो बच्छो कल जो हमने स्टडी किया था एक बार मैं उसको रिवाइस करना चाहूंगी बोईलललोह हमने देखा था वुल आपको याद रखने के लिए बोला था ट For Temperature, P For Pressure, V For Volume हैना तो सबसे पहले बोईलललो में आपको कीति है अगर हमने इस आपको बे बार मैं अपको च्छोंगो तो एक मिनिट, बोईल स्लों में आमने देखा था, अट कॉंस्टन टेंप्रेचर, टेंप्रेचर कॉंस्टन होता है, और प्रेशर इस इन्वर्सली प्रपोर्शनल टू वोल्यूम होता है, यह अल्रेडे हमने अमने स्टडी किया है, थोड़ा फास लेती हूँ इसको, चार्ज लॉम में हमने स्टडी किया था, कि टिपी भी है ना, टिपी वी, प्रेशर कॉंस्टन थे यहां पे, पी इस कॉंस्टन और वोल्यूम इस डिरेक्ली प्रपोर्शनल टू टेंप्रेचर, ख्लियर एवरिवन, गे लुजक्स लॉम में हमने देखा था, वी इस कॉंस्टन, वी यहां पे कॉंस्टन है, और प्रेशर इस डिरेक्ली प्रपोर्शनल टू टेंप्रेचर है, इसी से हमने, आइडियल ग्यास एक्वेशन बनाये था, पी वी इस इक्वेल्स टू आर टी, अगर आप लेक्शर नमबर वन देखोगे, तो आज में इसका लेक्शर नमबर थी, बताने जारी हूँ आपको, उसके बाद हमने क्या लिया था, देखो, उसके बाद हमने यह एक नुमेरिकल सॉल्व किया था, जो की इंट्रोड़क्शन का जो पार्ट एक आइनेटिक थेर्ट, जो की इंट्रोड़क्शन का तो आपको, झाल झाल वैश्णवी मेरी आवाज आ रही है जड़ा कमेंट करो वैश्णवी आवाज आ रही है जड़ा कमेंट सेक्षन में कमेंट करो बच्छो मेरी आवाज आ रही है सबको येस नौ क्लियर रुद्रांग वैश्णवी येस सानिका सब लोग मुझे सुन पा रहे है अभी आवाज नहीं आ रही है ना ओके-ओके-डन-डन तो सार्ट करते हैं बच्छो देखो एक बार रिवाइस करते हूँ देखो मने क्या बताया था आपको बोईस लाँ चाल्स ला अरड़ी हमने स्टड़ी किया है तो अभी आगे का सेक्षन हम लोग स्टार्ट करने जा रहे देखो उसके बाद हमने क्या अभी आदेखाँ आइडिल गैस इक्वेशन मतलब क्या कि जो एक्वेशन पी-वी इस उकॉलस तो जो एक्वेशन नर्ट, जो ग्यास ओबे करता है, जो ग्यास ओबे करता है, जो ग्यास ओबे करता है, इसको हम लोग कियाते है, आइनल ग्यास, और एक बाध मेन आपको सुमें बताइए ती, हमलोग इसको बोलेगे, जहां पर इंत्रा-्मовать्स को ओछेज को नहीं है, स्विधिया, एसेसे लिदे और ग्यास को हंगे, इसको हम बोलेगे, आइज ऐनल ग्यास इक तो पॉताता है, ए जो दोड सेफ्वे करते हैं, इसको हम लोग क्या देते हैं, ideal gas. खेक है? तो बच्चो उसके बाद देता हूं. एक मिनिट है, बच्चो एक मिनिट है. जेशेचे बसाँ. साहिख, सांद इस नौट रेखेर. वेता मिनिट है, I think there is some technical issue. I think there is some technical issue Wait a minute Start, sir start Okay So that we have seen the ideal gas equation Sorry, children For the interruption 1 minute Audible Free fire, sound problem Now it is okay, children Now it is okay, tell me Now clear Okay, now it is clear, Shruti Done, ma'am Okay, okay Okay, बच्चा, अभी finally start कर रहे है अभी finally start कर रहे है एक technical issue आ गया था बीच में अभी finally start कर रहे है Yes, yes, it is all clear everything अब बिल्कुल भी में stop नहीं करने वाली सब लोग है न, सब लोग हेड़फोन लगा के बेठेंगे मैं आपको बता रही हूँ, सब लोग हेड़फोन लगा के बेठो notebook and pain लेके बेठो और एक बात मैं आपको बताना चाहती हूँ आज मैं बहुत सारे exercise के questions लेके आई हूँ क्योंकि आगे का जो हमारा topic है उसमें exercise के questions बहुत ज़्यादा पूछे उस topic के उपर बहुत सारे questions पूछे exercise के तो better रहेगा आप लोग text book भी लेके बेठे textbook के बहुत सारे questions जो मैं बताऊंगी उसको tick करते चले वो questions solve हो चुके हैं और notes आप लोग better रहेगा बाद में लिखो क्योंकि वैसे भी हम लोग ये bpt's जो है आपको share करने वाले हैं उसकी link आपको description box में मिल जाएगी तो वहां से आप लोग उसको note down कर सकते हैं टेलिग्राम पे मिल जाएगी राइट सर से share करने वाले हैं तो वैसे आपको ये सभी चीज़े वहां भी मिल जाएगी आप आराम से लिखा करो अभी आप लोग क्या करोगे headphone लगा के full concentrate करके बस जो मैं बताने वाली हूँ जो मैं समझाओंगी उसके उपर focus करो और ध्यान से सुनो हर एक चीज़ को understand करने की कोशिश करो अगर समझ में ना आए तो वीडियो बार बार देखो revise करो अगर फिर भी समझ में ना आए तो वैसे मुझे comment section में comment करो मैं एक बार जरूर आपको easy language में बताने की कोशिश करने वाली हूँ लेकिन बच्चो physics को रटो मत because physics अगर आप रटोगे तो आपको numerical solve करते नहीं आएगे बस एक बात आपको याद रखनी है बस यह slogan रट लो physics में रखना मना है सब लोग यह बात याद रखना है तो अभी start करते हैं finally देखो आज का lecture ओके चलो तो देखो बच्चो ideal gas हमने study किया था a gas which obeys ideal gas equation at all pressure and temperature is an ideal gas जो की ideal gas equation क्या होता है PV is equal to NRT जो equation जो gas से equation ओबे करेगा और एक बात मैंने आपको बताई थी याद होगी hope so कि इसमें intermolecular forces जो है intermolecular forces are absent है न intermolecular forces इसमें नहीं होते ऐसे gas को हम लोग क्या बोलते हैं ideal gas बोलते हैं लेकिन real actual में ऐसा gas available नहीं होता यह just हम assumption करते हैं उसके बाद हमने यह question study किया था आपको याद होगा कि real gas कब ideal gas equation होगा ओबे करेगा जब कौन सी condition में जब density low होगी low pressure होगा high temperature होगा and at condition where gas molecules are far apart जो दो molecules के बेश में force of attraction नहीं हो सकता उस condition में ही ideal gas equation sorry real gas equation obeys the ideal gas okay ideal gas equation उसके बाद हमने mean free path study किया था बच्चों इसमें मैंने आपको lambda का formula बताय था आपको याद होगा hope so है ना lambda का formula और उसके उपर हमने एक question भी solve किया था मैंने जेई का भी एक question solve करवाय था आपको याद है HPLT याद है कल का lambda का formula किसको याद है mean free path lambda का formula किसको याद है lambda is equal to कौन बताएगा मुझे lambda is equal to 1 upon root 2 pi है ना N D square N divided by V तो यहाँ से हमने एक बात मैंने आपको बताई थी कि जो lambda मतलब क्या होता है कि जो average distance traverse करता है कोई भी molecule with constant velocity between two successive collisions दो successive collisions के बीच में जो average distance वो travel करेगा उसी को हम लोग बोलेंगे mean free path और यहाँ पर मैंने आपको बताई था कि lambda जो है वो inversely proportional होता है diameter के square को lambda जो है that is also inversely proportional to N by V इसी को हम लोग बोलते है density right density मतलब number of molecules per unit volume ओके यह सभी चीज़े अल्रड़ी हमने कल के lecture में study की थी इसके उपर मैंने question भी solve कर रहा था then यह question हमने किया है already hope so आपको समझ में आया होगा उसके बाद यह question हमने किया था इसका मैंने lock table के साथ explanation दिया है कल के lecture में जरूर देखे उसको फिर हमने यह जरूरी का question solve कर रहा था बच्चो उसके बाद हमने हाँ यहां तक हमारा कल lecture हुआ था है न कल हमारा यह last question complete हुआ था बच्चो आज मैं आगे का topic लेने वाली हूँ बच्चो देखो अभी तक मैंने आपको बताए कि kinetic theory of gases के कुछ assumptions मतलग किसी assumptions के base के उपर हम लोग kinetic theory of gases study करते हैं तो वो assumptions आगे का जो topic है हमारा 3.5 अभी start होने वाला है अभी तक हमने क्या-क्या complete किया है बच्चो 3.1 में introduction लिया था 3.2 छोट असा topic है जैसे कि behavior of gases है वो मैंने complete किया है उसके बाद 3.3 में हमने ideal gas and real gas क्या होता है इसको study किया था 3.4 का mean free path हमने study किया है उसके उपर हमने बहुत सारे questions भी solve किये हैं अभी आज में 3.5 आगे का जो topic है वो start करने वाली हूँ कौन सा 3.5 pressure of ideal gas तो बच्चों यह study करने के लिए हमें पहले यह कुछ पॉस्चूलेट से वो पता होना बहुत ज़रूरी है scientists लोग ने यह जो theory develop किये है उसके लिए कुछ पॉस्चूलेट्स बनाई थे पहले वो पॉस्चूलेट्स हम लोग study करेंगे उसके बाद हम लोग pressure of an ideal gas का बहुत ही बड़ा derivation है जो कि आपको 4 marks के लिए पूछा जाता है और तो और उसका जो formula है आगे के सबी derivations में हम लोग उसको utilize करने वाले तो वो formula हम लोग derive करेंगे तो सब लोग बहुत ध्यान से सुनेंगे जो formula में बताने वाली हूँ जो steps है उसको है ना step by step easy language में लिखते चलो एक side में से steps बना लो और उसके बाद उसी step के हिसाब से अपना derivation लिखो वैसे मैं बताऊंगे आपको पहले हम लोग क्या निकालेंगे उसके बाद कौन सा step आपको लेना है ठीक है short करके बताऊंगी ताकि आपको easy रहेगा understanding में और जो भी मैं आपको derivation पढ़ाने वाली हूँ उसकी writing practice एक नहीं दो नहीं तीन चार बार करो ताकि आपको exam में बहुत easy ले आगे कि step याद आएगी ठीक है तो बच्चो देखो assumptions क्या है सबसे पहला assumptions तो हमें सबको पता है already हम लोगों ने बहुत बार आपने chemistry में भी study किया है ये वाला assumption क्या आजम्शे सबसे पहला gas is made up of atoms और molecules gas जो है वो किसे बनता है atoms और सबसे smallest particle जो होता है gas का उसको हम लोग क्या बोलते है atoms बोलते है उसी को one या two atoms combine होके हमें क्या मिलता है molecule मिलता है ये सबको पता है उसके बाद second assumption देखो क्या है molecules of some gases are identical in all respect that means shape size and mass है ना मतलब some gases यहाँ पर particular gases होता है मतलब कोई भी particular gas हमने लिया यहाँ पर मांड़ो helium gas हमने लिया particular gas जो है उस particular gas का जो molecule होता है particular gas का जो molecule होता है मतलब सभी molecules जितने भी होते particular gas के वो सभी molecules identical होते है है ना मतलब उनका shape उनका size मतलब helium के अगर मांड़ो मैंने helium gas लिया किसी container में तो helium का हर एक molecule जो है उसकी shape उसका size ये सभी same रहेगा उसका mass ये सभी चीज़े उसकी same रहेगी ये बात आपको याद रखनी है मतलब जो मैं यहाँ पे एक molecule के लिए apply करने वाली हूँ वो सभी molecules के लिए apply होगा अगर मैंने एक molecule की velocity निकाली उतनी ही velocity दूसरे molecule की रहेगी ये बात आपको याद रखनी है टेक है उसके बाद देखो ये हो गया second हो गया third वाला क्या है molecules are constantly in random motion along straight line very important बच्चो very important molecules जो है वो कभी ऐसे जिगजग path में नहीं चलेगा है ना molecule हमेशा straight path में ही चलेगा चाहे इस direction में हो चाहे इस direction में हो वो हमेशा straight path में चलेगा random motion कर रहा है किसी container में हो या फिर किसी भी container में हो enclosed हो वो random motion करेगा लेकिन straight path में ही करेगा आया समझ में तो यहाँ पर यह भी एक assumption बहुत ज्यादा important है क्योंकि आगे का जो topic है उसमें मैं एक molecule का motion consider करके बताने वाली हूँ आपको ये third point उसके बाद fourth point देखो क्या है All the collisions of gas molecules among themselves and with wall of container is elastic in nature बच्चो कल हमने इसकी बात की थी है ना आपको याद होगा कल हमने इसकी बात की थी याद है आपको मैंने आपको क्या कहा था कि उनका जो collision होता है मतलब मारलो ये एक molecule है यहाँ पे wall है इस wall को जाके ये टकरा रहा है तो उसकी kinetic energy यहाँ पे lose नहीं होगी है ना उसकी kinetic energy यहाँ पे lose नहीं होगी वो elastic collision करेगा it is very very important उसकी वज़े से उसकी energy conserve हो रही है मतलब उसकी velocity जो है वो constant है everywhere mean free path जब मैंने आपको बता है तब मैंने आपको पढ़ा है था कि elastic collision कर रहा है मतलब उसकी energy यहाँ पे conserve हो रही है constant energy के साथ वो चल रहा है है ना उसके बाद next क्या है देखो ये वाला उसके बाद देखो मतलब no loss in momentum momentum मतलब momentum का formula क्या होता है बच्छो कौन बताएगा मुझे what is the formula of momentum who will tell me who will tell me momentum का formula क्या होता है postulate means assumptions बिटा अनू postulate याने assumptions होते है सानी का very good 1 upon root 2 pi d square n divided by v कल हम लोगों ने study किया था yes very good mv शुती very good सानी का dynamic yes very good very good तेजस pv नी बिटा mass into velocity होता है alok very good सब लोग बहुत अच्छे से answer कर रहे momentum का formula होता है mass into velocity है ना first chapter जो है अपना relative rotational dynamics उसमें हमने बताया है इसको momentum को mass into velocity तो यहाँ पे momentum मतलब mass तो molecule का change नहीं होने वाला velocity भी मैंने क्या बताया आपको constant है अगर velocity constant है इसका मतलब यहाँ पे यह momentum जो है वो constant रहेगा and velocity constant है तो kinetic energy का formula क्या होता है sorry kinetic energy का formula क्या होता है half into mv square अगर velocity constant है mass constant है half तो change नहीं होने वाला तो kinetic energy भी यहाँ कभी भी change नहीं होगी after collision यह दोनों चीज़े यहाँ पे constant रहने वाली है ऐसे हम लोग assume करके चल रहे है ना उसके बाद देखो यह point यहाँ पे खतम हुआ fourth point देखो क्या है the pressure of a gas is due to collision obviously यहाँ पे container में हमने क्या लिया है gas लिया है ना और यह gas को हमने piston से बंद किया है वो बंद ही करना पड़ेगा gas को हमेशा in close रखना है अंदर बहुत सारे gas molecules है ओके तो यह gas molecules क्या करने वाले है इस piston के उपर force लगाने वाले है force लगाएंगे तो अंदर से pressure create होगा है ना अंदर से force लगा रहा है piston यहाँ पे मांडलो fixed किया है तो उपर से pressure लगा रहा है ना तो यहाँ पे जो pressure है pressure of a gas molecule due to collision in molecules के collision की वज़े से with a wall of container that P is P is क्या बच्चो यह directly proportional है जैसे कि मैं यहाँ पे लिखते हूँ यहाँ पे P is directly proportional किसको directly proportional है number of collisions of molecules per unit area number of collisions एक मिनीट है मैं यहाँ पे लिखते हूँ यह point थोड़ा actually यह directly proportional का sign आपको दिखने रहा है ना यह वाला यह देखो मैं यहाँ पे लिखते हूँ pressure is directly proportional to number of collision number of collision of of molecules molecules per unit area per unit area एक cross section area के उपर कितने molecules ने collide किया है है ना मानलो यह piston का इतना बड़ा area है यह piston है यह piston का इतना बड़ा यह total area हो गया मानलो इसको मैंने छोटे छोटे parts में divide किया तो एक cross section area के उपर कितने number of molecules का collision हुआ है है ना उसी को हम लोग क्या बोलेंगे pressure बोलेंगे pressure is directly proportional to this also मतलब यह value अगर increase हो रही है तो pressure भी यहाँ पर increase होगा obviously increase होगा जितने ज्यादा molecules यहाँ से अंदर से pressure लगाएंगे force लगाएंगे collide होंगे उतना ज्यादा pressure यहाँ पर increase होने वाला है obviously तो यह point सबको clear है उसके बाद देखो बच्चों यह सभी पॉस्चुलेट से बच्चों अभी आप लोग अपनी notebook में note-down करोगे है ना Brunal you are new students very good beta welcome in our channel very good MHT CET के लिए जरूर देख सकते बेटा क्योंकि हमारा बोर सिल्या बस चल रहा है and it is very important for CET also yes आप जरूर देख सकते है परितोष यह पॉस्चुलेट से ना हमारे बुक में नहीं है बेटा हमारे टेक्स बुक में यह पॉस्चुलेट्स नहीं है actually यह आगे के topic के लिए लगने वाले है इसलिए मैंने आपको बताया पॉस्चुलेट्स नहीं है आमना 2022 के लिए देख सकते है परिता लेकिन अभी 2022 की एक्जाम तो हो जाएगी पूरा सिला बस खतम नहीं होगा बस वैशनवी नहाफ और JEE के लिए भी देख सकते है बिटा कोई प्रॉब्लम नहीं कली मैंने JEE का एक सवाल भी करवाया है पहले क्या करो पता है क्या पहले ये लेक्चर्स देख लो उसके बाद JEE के सवाल नीट के सवाल जितने ज्यादा हो सके solve करने की कोशिश करो बच्चो आपको समझ में आएगा ये JEE लेवल का चल रहा है अगर आपको question solve करते आ रहे हैं आप question search करोगे और अगर वो solve कर पा रहे हैं इसका मतलब ये JEE लेवल का चल रहा है बहुत सारे question chapter खतम होने के बाद solve करते जाओ अब भी शेख हाए मैं मैं NCRT क्या है assumption नहीं समझ मैं आए dynamic आप क्या बोल रहे हो ठीके चलो क्या है है क्या है है झाल। यह ची बैट्ट्री लोगे का? यह ची बैट्ट्री लोगे का? यह ची बैट्ट्री लोगे का? यह ची बैट्री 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 लोगे का? है ना बाकी students को सबको clear दिखाई दे रहा है बेटा why no intermolecular force is not भाई intermolecular force क्यों नहीं है क्यों देखो क्योंकि जब दो molecules के बीच में intermolecular forces होंगे तो उनकी random motion कैसे होगी वो molecules velocity constant velocity के साथ नहीं चल सकते उनके अंदर जो अगर force of attraction है तो वो इस point से लेकि इस point तक constant velocity के साथ नहीं चल सकते क्योंकि उनके बीच में force of attraction है वो attract हो रहे है ना उसकी वज़े से attract होने की वज़े से उन दोनों में kinetic energy का study हम लोग ठीक से नहीं कर पाएंगे क्योंकि kinetic energy में velocity बहुत important है और उनको velocity constant velocity तभी हो सकती है जब दो molecules के बीच में intermolecular force of attraction absent रहेगा clear आपका issue clear है कौन भाई भाई आपका issue clear है numerical में लेने ही वाली हूँ परितोष लेकिन आज एक बहुत important derivation पहले में लेने वाली हूँ उसके बाद हम लोग numerical देखेंगे yes अभी clear अलोक clear ओके ओके चलो आगे का topic लेते हैं उसके बाद देखो बच्चो pressure of ideal gas ये topic में अभी आपको पढ़ाने वाली हूँ इसके लिए हम लोग क्या करेंगे इसके उपर है न एक question भी पूचा जाता है प्रूफ करने के लिए question में बाद में बताऊंगी लेकिन पहले देखो हम लोग यहां पर मैं क्या करने वाली हूँ ठीक से देखो सब लो color देखो बच्चो round shape एक मिनिट है बच्चो एक मिनिट है why this एक मिनिट आज का lecture शाहिद हमें problematic ही लग रहा है बेच्च मिनिट है बच्चो erase नहीं हो रहा है यह वाला यहां से delete है ना यहां पर मैं एक क्यूब लेने वाली हूँ है ना यह क्यूब मैं यहां पर लिया है ठीक है यह क्यूब मैंने लिया है ठीक है यह क्यूब को हम लोग along x-axis मान लो यह x-axis मेंने लिया उसके बाद यह y-axis मेंने लिया and then ही z-axis मेंने लिया ठीक है इस क्यूब को हम लोग along x, y, z-axis रखें आले हैं ओके खुब प्रॉब्लम हैता है ओके चलो आज का लेक्चर है don't worry अभी प्रॉब्लम नहीं आएगा देखो तो अभी मैंने क्या किया है अभी concentrate करो बच्चों क्यूब कि मैं बहुत ही important derivation पढ़ाने वाली हूँ सब लोग concentrate करो यहाँ पे हम लोग pressure fine करने वाले है ideal gas का ideal gas का pressure fine करने के लिए हम लोग क्या करेंगे इस cube के अंदर मैंने एक gas लिया है ideal gas enclosed किया है इस cube के अंदर और इसकी जो ये wall है इसको मैंने shader किया ठीक है ये shader किया है wall को मैंने एक cube जो लिया है हमने इस cube का जो ये side है ये length हम लोग L मान के चलने वाले है ये side में L लोगी ये side में L लोगी है ना तो ये सभी sides मतलब cube की सभी sides तो same रहेगी यहाँ पे L मैंने side ली है तो यहाँ पे मान लोग बहुत सारे molecules है है ना है ना because it's having a velocity so they will move with the constant velocity and with random motion and straight line also है ना postulates already हमने वो हमेशा straight line में ही चलेगा random motion करेगा तो ये molecule मान लो यहाँ से start हुआ ये वाली जो side है बहुत concentrate करके सुनो बच्चो concentrate करो understand करो ये वाली जो side है assume करो imagine करने की कोशिश करो तो molecule से चल रहा ही यहाँ पे इस direction में इस wall को जाके वो टक्राएगा है ना यहाँ से वो चलेगा and इस wall को जाके वो टक्राएगा collide होगा collide होने के बाद मतलब यहाँ पे जाएगा यहाँ तक आएगा यहाँ से वो return आएगा इस direction में यहाँ पे गया और यहाँ से return आया इस direction में अब देखो बच्चो यहाँ से जब वो return होगा तो उस वक्त उसकी velocity मानलो यहाँ पे एक molecule में ने लिया यह बात आपको याद रखनी है आगे जाके मैं इसको utilize करने वाली हूँ यहाँ पे उसकी velocity है v मानलो इस molecule के velocity है v bar अभी इस molecule को हम लोग तीन component में resolve करेंगे 11 का यह topic थोड़ा में revise करने वाली हूँ बच्चो अगर 11 के कुछ concepts है 11 के वैसे भी में lectures लेने ही वाली हूँ लेकिन 11 की concepts हम लोग यहाँ बहुत utilize करने वाले mathematical methods जो हमारा vector chapter है उसमें यह सभी concepts मैंने detail में explain करने वाली हूँ तो आप लोग जरूर देखें क्योंकि vector हमने बहुत जगा पे utilize किया है तो यह v bar को हमने तीन component में resolve किया मानलो यह component हमने लिया v x bar यह दूसरा component हमने लिया v y bar यह तीसरा component हमने लिया v z bar तो इसको मैंने तीन components में resolve किया यह पहले हम लोग study कर लेते हैं इसको मैं बाद में erase करने वाली हूँ तो v bar is equal to यह कैसे आया देखो v bar is equal to हम लोग किसी भी vector को कैसे लिखते हैं अगर आपको याद होगा 11 का topic तो a bar को हम लोग कैसे लिखेंगे बच्छो कौन बताएगा मुझे किसी भी a bar को हम लोग कैसे लिखेंगे v cos and v sin yes it is correct dynamic बराबर है आपका बट यहाँ पे मैं vx, vz, vy component लेने वाली हूँ और किसी भी vector को हम लोग कैसे लिखते हैं vector form में किसी भी vector को हम लोग कैसे लिखते हैं तीनों components के साथ x, y, z को कैसे लिखते हैं बोलो कौन बताएगा मुझे I am waiting for your answers students ओके, छोलो मैं यहीं बता देती हूँ a bar को हम लोग कैसे लिखते देखो ax, i cap, plus ay, j cap, plus az, k cap है ना, ऐसे लिखते हैं हम लोग किसी भी vector को ax, i cap, magnitude and direction के साथ exactly तो यहाँ पे मैंने यह लिखा a bar, किसने answer दिया परितोष, right k vector, exactly ax, i cap, plus ay, j cap, plus az, k cap ऐसे हम लोग लिखते हैं ना, तो v bar को हम लोग वैसे ही लिखेंगे, है ना v bar को हम लोग क्या लिखेंगे vx, i cap, plus vy, j cap, plus vz, k cap ऐसे लिखेंगे हम लोग यह vector जो है, मार्णो, यह molecule है इसकी velocity में v bar यहां पर लेने वाली हो और यह यहां पर x-axis के along चल रहा है, तो इसको मैंने 3 component में resolve किया vx, vy, vz और उसको मैंने कुछ ऐसे लिखा है है ना, समझ मैं आए सबको अब अगर मुझे इसकी magnitude निकालनी है, बच्चो किसी भी vector की अगर हमें magnitude निकालनी है, तो मैं क्या करूंगी v is equal to, इसको हम कैसे लिखेंगे under root vx square है ना, magnitude हम लोग ऐसे निकालते है किसी भी vector की very important, vx square vy square plus vz square ऐसे हम लोग magnitude निकालते है किसी भी vector की तो यहाँ पर मैंने magnitude ली है मानलो मैंने इसका square कर लिया इस साइब square किया, तो यह क्या बनेगा यह क्या बनेगा देखो यह बनेगा vx square plus vy square plus vz square ऐसे बनेगा यह है ना अब अगर मानलो, यह जो molecule यहाँ पर चल रहा है इस direction में वह same vx vx की velocity भी उसकी same है vyy की velocity भी same है vz की velocity भी same है तो मैं यहाँ पर बोल सकती हूँ vx is equal to vy is equal to vz ऐसे बोल सकती हूँ vx is equal to vx is equal to vy is equal to vz हम लोग बोल सकते हैं तो यहाँ पर vy ki जग़ पर vz की जग़ पर हम लोग vx पुट करेंगे तो v square is equal to क्या आएगा v x square यहाँ baby में v x square ही लेती हूँ प्लस यहाँ baby में v x square ही लेती हूँ तो यह तीनों को add करने के बाद मुझे क्या मिलता है v square is equal to 3 v x square and इससे मुझे v x square क्या मिलेगा देखो बच्चो यहाँ लेती हूँ vx square मुझे क्या मिलेगा that is equal to 1 by 3 v square मिलेगा am I clear with this everyone everyone I am clear with this चलो जल्दी से मुझे chat section में बताओ तो यहाँ पर vx कितना है 1 by 3 v square है तो देखो उसको तो मैं बाद में बताऊंगे यह मैं बाद में यूस करने वाली हूँ आप बस यह याद रखोगे यह आप इमें लिखके रखते हूँ क्या vx square is equal to 1 by 3 v square है न मतलब यह जो v है यह v उसकी total resultant velocity है resultant velocity कितनी आ रही है vx के 1 by 3 v square जितनी आ रही है it is very important बच्चो तो अभी देखो यहाँ पर यह v velocity के साथ चलना है तो हम लोग यहाँ पर जो उसकी motion consider करने वाले है वो along x-axis ही consider करेंगे जो motion हम लोग consider करने वाले है वो along x-axis ही consider करेंगे A क्या है परितोष मैंने जस वो एक vector लिया दा बच्चा square of every term yes exactly शूती very good explain again परितोष देखो क्या किया मैंने यहाँ पर V bar मतलब यह molecule है वो मानलो ऐसे चल रहा है है ना यह molecule ऐसे चल रहा है मानलो ऐसे चलेगा तो वो x-axis y-axis and z-axis उसके तीन components बनेंगे तो यह x-axis y-axis and z-axis यह तीन components मैंने बनाए तो इसको हम combine कैसे लिखते है vxi क्या प्लस vyj क्या अब मुझे इसके magnitude निकालने है तो बेटा magnitude निकालने के लिए हम लोग 11 का mathematical methods यूज करने वाले हैं क्या magnitude हम लोग कैसे नहीं यह तो direction के साथ लिखा है ना vector i cap मतलब वो x इतना चला y इतना चला z इतना चला यह हमने उसके direction के साथ लिखा है अगर मुझे इसके magnitude निकालने ही तो मैं कैसे निकालने ही तो मैं कैसे निकालने ही v is equal to under root of vx square vy square plus vz square तो यहाँ पर मैंने squaring कर लिया squaring किया तो इसका square root निकल जाएगा बस v square आएगा vx square vy square vz square तो मैंने assume किया कि यह तीनों जो है वो with same velocity के साथ चल रहे तो मैंने यहाँ पर vx, vy, vz equate किया और उसी की जगा पर सभी values put की तो यह 3 vx square बनेगा 3 को अगर इधर shift किया तो 1 by 3 v square बनेगा vx square is equal to 1 by 3 v square यहाँ पर बनेगा परितोष clear अभी परितोष clear ओके चोड़ा सिया चोड़ा आगे चलते हैं तो बच्चों यह मैंने यहाँ पर note down करके रखा है अब देखो इसको मैं erase करती हूँ पहले यहाँ पर हमें कौन सा formula derive करना है वो मैं आपको पहले बता देती हूँ और जब भी हमें कोई formula derive करना होता है ना बेटा तो क्या करो सबसे पहले जो final formula है final formula पहले याद कर लो क्या है उसके हिसाब से हमें steps बनानी है बस इतना याद रखो ठेके तो यहाँ पेटे को मुझे formula क्या बनाना है पहले वो मैं note down कर लेती हूँ pressure निकालना है ideal gas का तो 1 by 3 n upon v m into v bar square है ना यह formula मुझे बनाना है बस इतना याद रखो यह हमारा target है यह हमारा aim है यहाँ तक हमें जाना है तो देखो सबसे पहले मैंने क्या किया है अभी एक ideal gas enclosed in a cylinder ideal gas enclosed in a cylinder ऐसे ही आप लोग exam में लिखो गए cylinder having volume v इसका volume कितना है v and volume हम लोग कैसे निकालते है बच्छा v is equal to l cube है ना यह formula होता है volume का मान लो इसका एक area एक shaded portion हमने लिया जिस shaded portion का area हम लोग a लेते है a is equal to area of the shaded wall है ना और area हम लोग कैसे निकालते है a is equal to length into bed मतलब हम लोग यहाँ पे क्या करते है उसका square करते है तो बच्छों देखो pressure का formula क्या होता है pressure is equal to होता है force per unit area तो यहाँ पे मुझे area तो मिल गया लेकिन मुझे force निकालना है यहाँ पे दो टाइप के momentum है जब यह molecule यहाँ से चलेगा तो वो उसका initial momentum होगा है ना initially constant velocity के साथ वो चल रहा है वो उसका initial momentum हैगा along which axis it is moving it is moving along y sorry x axis तो यहाँ पे हमारा initial momentum क्या बनेगा m into vx है ना mass into velocity अभी थोड़ी देर पे आपने लोग ने मुझे formula बता है mass into velocity है ना उसके पार देखो final momentum final momentum final momentum का formula क्या आएगा देखो बच्छों final momentum is equal to यह molecule जब यहाँ से चलेगा यहाँ पे collide होगा then return आएगा बट हमने क्या बोला है कि यह क्या है elastic collision है elastic collision मतलब no loss of kinetic energy kinetic energy का यहाँ पे loss नहीं हो रहा है मतलब velocity यहाँ पे constant है तो जब यह यहाँ से जाएगा यहाँ पे collide होगा collide होने के बाद return आएगा इसका बस direction change होगा इसका जो sign होगा वो opposite बनेगा लेकिन formula यहाँ पे same रहेगा क्या? minus m into vx तो अगर मुझे यहाँ पे change in momentum निकालना है तो मैं कैसे निकालूंगी change in momentum क्योंकि मुझे force के formula में यह लगने वाला है change in momentum क्या मिलेगा मुझे initial momentum देखो change in momentum को हम लोग किस से denote करते हैं आपको पता है change in momentum को हम लोग delta p से denote करने वाले है तो change in momentum for x axis is equal to initial momentum final momentum minus initial momentum मतलब p final momentum p से denote किया जाता है minus p initial तो p final कितना है बेटा minus m vx minus m vx minus p initial कितना है m vx तो दोनों को अगर मैं minus minus sign होने की वज़े से इनको add करती हूँ तो मुझे मिलता है minus minus sorry यहाँ पे 2 चाहिए है न m vx minus 2 m vx यह मुझे क्या मिला change in momentum यह delta हम लोग हमेशा change के लिए योज़ करेंगे delta यह फिर db आप लोग लोग ही रूस कर सकते हैं तो यहाँ पे delta px मतलब change in momentum हमें क्या मिलेगा minus 2 m vx इसको नाम देके रखो कुछ तो भी equation number 1 अब देखो आगे आगे हम लोग क्या करेंगे ठीक है देखो change in momentum हो गया अभी में time निकालने वाली हूँ क्योंकि मेरे force के formula में मुझे time की भी जरूरत है change in momentum तो लगने ही वाला है अगर impulsive force का formula अगर आपको याद होगा तो जरूर यहाँ पे note करके रखे रनबीर कोई बात नहीं बेटा बाद में देख लेना इसको है ना कोई बात नहीं हाँ तो मुझे बताओ force का formula कमेंड करके रखे सब बच्चे मैं आगे time निकालती हूँ time के लिए हम लोग velocity का formula यूज करेंगे कौन सा यूज करते है distance divide by time है ना distance divide by time तो यहाँ पे distance कितना चला molecule देखो molecule यहाँ से निकला यहाँ से L distance चला वापिस आने के बाद L distance चला मतलब L प्लस L अगर में यहाँ पे length निकालने वाली हूँ distance not a distance में यहाँ पे हम distance ले रहे distance कितना आएगा यहाँ पे 2L आएगा L प्लस L तो 2L आएगा तो यहाँ पे time मुझे निकालना है तो मैं time को इस साइड शिफ्ट कर देती हूँ पहले distance में यहाँ पे लिखती हूँ 2L divide by VX जो है वो इस साइड आके divide होगा VX बार लिखो चाहे तो यहाँ पे बार भी ले सकते आप लो मैं यहाँ पे VX बार लिखती हूँ तो time मुझे मिलता है 12 divide by VX बार इसको नाम देखे रहे हो बच्चो equation number 2 अब देखो हमें force का formula मैंने force का formula पूछा ता आपको है ना force का formula पूछा ता मैंने यहाँ पे कितने लोगों ने जवाब दिया है mass into acceleration है लेकिन मुझे impulsive force चाहिए momentum है इसके अंदर dilip it is correct but mass into acceleration is also correct sani ka it is correct but I want impulsive force impulsive force का formula क्या होता है average force is equal to mv square into 1 by L neha mv square mass into acceleration है बेटा but मुझे impulsive force चाहिए देखो मैं बताती हूँ इधर देहन दो सब लोग यहाँ पे जो average force है that is equal to average rate of change of momentum यहाँ का जो average force हम लोग निकालने वाले है वो हम क्या लेंगे average force is equal to average rate of change of momentum क्योंकि देखो यहाँ पर momentum change हो रहा है वो अल्री हमने निकाला तो average rate of change of momentum हम लोग यहाँ पर लेंगे उसका momentum change हो रहा है minus नहीं लेंगे क्योंकि यह molecule के उपर लगा हुआ momentum लेकिन wall के उपर उसका opposite momentum लगेगा that is the plus वो में plus लेने वाली हो तो average force is equal to क्या है average rate of change of momentum मतलब क्या देखो f average is equal to क्या आएगा is equal to rate of change of momentum को हम लोग ऐसे लिखते हैं change in momentum change in momentum divide by time है ना is that clear everyone chat section में मुझे सब लोग बताएंगे change in momentum divide by time Vaishnavi very good yes यही formula चाहिए था मुझे m into v minus u divide by t Sani का यह भी correct है v minus u ही मतलब m into v minus u ही change in momentum होता ही it is also correct बच्चा very good right तो change in momentum divide by time यह f average हमें मिल रहा है ठीक है तो change in momentum हमें कितना मिला यहाँ पर 2mvx में लेकिन मैं wall का ले रही हूँ इसलिए मैं यहाँ पर plus लोगे है ना यहाँ पर plus लेना ही हमें तो हम लोग क्या लिखेंगे f average is equal to m 2mvx bar divide by 2mvx bar divide by divide by time कितना है यह देखो 2l divide by vx bar है ना तो यह vx bar हम लोग उपर shift करेंगे तो मुझे क्या मिलेगा f average bar is equal to 2,2 यहाँ पर cancel हो रहा है 2 लेने की जरुवत नहीं है पहले इसको cancel कर देती हूँ में तो 2,2 मैंने cancel किया तो f average is equal to क्या मिलेगा मुझे यह vx अगर मैं उपर shift करती हूँ तो यह vx bar already यहाँ पे एक vx bar है यहाँ पे यह vx bar जाके multiply होगा है ना और यहाँ पे नीचे बस क्या बच रहा है देखो नीचे बस l बच रहा है है ना तो f average का formula मुझे क्या मिल रहा है बच्छो f average is equal to m into vx square bar divide by n बच्छो यह जो average force में निकाल रही हूँ बस एक molecule के लिए बस यह एक molecule के बारे में हम लोग सोच रहे हैं यहाँ पे बहुत सारे molecule से उनके बारे में भी हमें सोचना है मतलब देखो pressure का जो formula है उसका f मैंने अभी निकाला लेकिन मैंने किस के लिए बस एक molecule के लिए निकाला मुझे तो number of molecules के लिए चाहिए तो इसलिए अभी देखो यह एक molecule का जो है उसको number of molecules के लिए क्या आएगा उसके लिए हम लोग आगे में बताती हूँ आगे बहुत derivation बाखी है और इसको पहले revise कर लो देखो सबसे पहले हमने क्या किया gas enclosed किया in a molecule molecule, sorry, in a container cylinder having volume जिसका volume कितना है V जितना volume है V is equal to क्या है LQ volume कैसे निकालते हम लोग area is equal to shaded wall का L square है यहाँ पर momentum लिया हमने initial momentum is equal to mvx लिया है final momentum minus mvx हमने लिया change in momentum निकाला तो हमें minus 2 mvx मिला है न, उसके बाद हमने distance velocity निकाली, velocity is equal to distance upon time उसके उपर से मेंने time का formula चाहिए था तो 2v divided by vx बार है average force कितना होता है average rate of change of momentum so f average is equal to change in momentum upon time हमें मिल रहा है change in momentum का formula हमने यहाँ पर put किया उसके बाद वही formula हमने derive किया तो हमें average force यहाँ पर इतना मिल रहा है अब इस average force को use करके हम लोग pressure निकालेंगे लेकिन उसके पहले हम लोग जो number of molecules के लिए लगने वाला force है वो निकालेंगे तो देखो आगे में derivation यहाँ continue करने वाली वो derivation मैं आज इटीज रखोंगी आगे आप लोग उसको utilize कर सकते है योगि PDF में आपको मिल जाएगा ठीक है एक minute अब एक शाट डोंट वरी बेटा सभी lectures आपको मिलने वाले हैं है ना already uploaded है आप tension मत लो चलो आगे देखते हैं तो अभी देखो force का formula अभी मैं number of molecules के लिए लेती हूँ consider consider number of molecules number of molecules 2, 3, 4, up to n number of molecules हमने लिए है 2, 3, 4, up to n molecules हमने लिए हैं है ना having having velocity velocity of x component x component की velocity हमने लिए है वो कितनी है that is vx1 bar comma vx2 bar comma v sorry हाँ इसको minus नहीं करना है बच्चो vx2 bar comma vx3 bar and so on vxn bar बच्चो फोकस करो हाँ अब देखो यहाँ पे velocity जो है मुझे निकालनी है अगर मैं average velocity निकालूंगी vx की तो मुझे क्या मिलेगी average velocity average कैसे निकालते हम लोग सभी चीजों का हम लोग क्या करते हैं addition करते हैं addition करने के बाद हम लोग divide by total number of कितने molecule से उसको divide करते हैं लेकिन मुझे square लगने वाला है क्योंकि हमारा अगर फॉर्मूला अगर आप लोग देखोगे तो force का formula देखो force के formula में मुझे क्या लगने वाला है vx का square इसलिए मैं यहाँ पर vx का square करूंगी है न तो देखो average velocity मुझे क्या मिलेगी vx bar vx square bar करूंगी मैं is equal to अगर मैंने इसका square किया है तो मुझे इन सब का square करना पड़ेगा vx1 square bar plus vx2 square bar plus vx3 square bar and so on vxn square bar divide by कितने molecules से n तो मैंने n से इसको divide किया ठीक है number of molecules n capital n लो अब देखो यहाँ पर मैं n को इस side shift करने वाली हो तो n अगर मैं इस side shift करते हूं तो मुझे क्या मिलता है n into vx square bar is equal to मुझे क्या मिलेगा vx1 square bar plus vx2 square bar plus vx3 square bar and so on vxn square bar बचो यह जो equation है इसको मैं utilize करने वाली हूं इसको याद लगो ठीक है star करके रखते है इसको अब देखो हमने force का formula क्या लिया था यहाँ पर force का formula हमने क्या लिया था वो formula हम लोग वापिस से लिखते है f average is equal to m vx square divided by n तो यह formula में यहाँ पर लिखती हूँ वापिस है average force is equal to कितना है m into vx square bar divided by n and for n molecules for n molecules यह force कितना बनेगा f average is equal to यह m divided by n mass तो सबके लिए same है length भी सबके लिए same है क्योंकि shaded wall container जो cube हमने लिया है उनका सबका side सेम है तो lb सबके लिए same रहेगा बस change क्या होगा vx square bar plus 1 1 आएगा भी x1, x2, x3, so on vx2 square bar plus vx3 square bar plus so on vxn square bar इसको मैंने n molecules के लिए लिखा और divide by l तो as it is रहेगा ठीक है बच्छों अभी मैंने star वाला formula देराइब किया देखो ये equation आगया भी ये equation की जगपे मैं ये use कर सकती हूँ कोई problem ने उसको हम utilize करते हैं तो देखो यहाँ पे f average is equal to f average is equal to m divided by l as it is रहेगा m divided by l as it is रहेगा बस इसकी जगपे हम लिखेंगे n vx square bar यहाँ तक clear है बच्चों सबको किसी को कुछ doubt है यहाँ तक clear है सबको सबको clear है चलो परितोष numerical लेंगे बेटा पर ले derivation तो ले लें क्योंकि exam में derivation भी पूछा जाता है यहाँ तो अभी average force हमने निकाल लिया मतलब pressure के लिए लगने वाला जो average force था वो मुझे चाहिए था वो मैंने निकाल लिया क्योंकि main aim तो हमारा pressure है pressure of ideal gas हमें तो pressure निकालना है न तो pressure क्या आएगा देखो therefore pressure is equal to pressure is equal to क्या होता है average force per unit area है न and area के लिए हमने क्या लिया था l square आपको याद होगा तो यहाँ पे मैं लिखती हूँ p is equal to force average force कितना है उसकी value put कर दो m n v x square bar divide by area कितना है यहाँ पे l square already है और 1 l उसके साथ attach हो गया यहाँ पे मुझे क्या मिलता है m into n into v x square bar divide by l into l बनेगा l cube बचो लास्ट slide में देखो हमने l cube किसके लिए लिया है यहाँ पे मैंने लिखा l cube हमने velocity के सोरी volume के लिया है है न तो यहाँ पे मैं लिखूंगी p is equal to m n v x square bar divide by l cube के जगब में यहाँ पे लिखने वाली volume बचो यह v velocity का है यह जो v है यह volume का है यह बात आपको याद रखनी है जब आप कोई भी numerical solve करेंगे जब values put करोगे तो याद रखो divide by जो है वो volume है और उपर जो velocity है ठीक है अब देखो अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको एक formula derive करके दिया था v x का है ना आपको याद होगा यह formula यह मैंने क्या बता है था v x square is equal to क्या होता है 1 by 3 v square आपके book में directly यह step दिया है बच्चो तो यह कैसे आया आपको पता होना चाहिए इसलिए मैंने पहले उसको explain किया और जो चोटी-चोटी बाते में यहाँ पे explain करती हूँ अपनी notebook में जरूर note down करते चले क्योंकि आप understanding करोगे तो exam में बराबर step आपको याद लेगी और यह इतने बड़े derivation को simple way में कैसे learn करना है न वो भी मैं आपको बताऊंगे देखो तो देखो उसके बाद हमने क्या किया अभी हाँ तो मैं यह बता रही थी आपको vx square bar is equal to हमने क्या study किया vx square bar is equal to क्या होता है 1 by 3 v square bar है न तो इसकी जगा पे में यह value put करती हूँ तो मुझे क्या मिलेगा p is equal to mn divide by v volume का as it is vx square bar की जगा पे में लिखती हूँ 1 by 3 v bar square है न अब मैं इसको थोड़ा rearrange करती हूँ p is equal to 1 by 3 में पहले ले लेती हूँ n by v उसके बाद लेती हूँ m को v के साथ लगा देती हूँ m into v square bar तो बचो यह जो है यही तो हमें proof करना था देखो मैंने starting में बताया था आपको आपको proof क्या करना है p is equal to 1 by 3 n by v m v square bar हर एक step आपको याद होनी चाहिए बच्चो समझ में है सबको तो देखो अब इसको solve इसको याद कैसे रखोगे मैं बताती हूँ सबसे पहले आपको यह पता है आपका main aim क्या है आपको क्या निकालना है pressure प्रेशर निकालना है सबसे पहले याद कर लो प्रेशर का formula पहला प्रेशर का formula क्या है एक minute सबसे पहली step आप याद कर लो क्या करना है आपको pressure का formula निकालना है तो pressure का formula याद कर लो force upon area अब step by step area तो आपने starting में ही निकाल लिया आपको निकालना क्या है force तो second step में आप क्या याद रखो force force निकालना है तो force के लिए कौन सा formula यूज होगा force के लिए formula होता है change in momentum per unit time change in momentum per unit time तो force step आप क्या निकालोगे सबसे पहले यह delta px निकालोगे तो delta px कैसे निकालना याद है आपको initial momentum minus final momentum बचों यहाँ पर दिखनी रहा है let me check दिखनी रहा है यह side दिखनी रहा है दिख रहा है ना कोई problem नहीं एक minute ओके हाँ तो delta px यह change in momentum हमें निकालना है उसके बाद पाच्छवा point time निकालो है ना time का formula derive करलो time का formula क्या होता distance upon velocity यह formula derive करलो ओके तो सभी step आ गई finally force का formula मिल जाएगा तो पहले हम लोग क्या करेंगे time निकालेंगे change in momentum निकालेंगे उल्टा जाओ भी हमें pressure चाहिए था pressure के उपर से force force के उपर से f f के उपर से delta px चाहिए मतलब change in momentum चाहिए and time चाहिए बस यह 5 step याद रखो यह आपको निकालना है तो step by step step by step उसको solve करते जाओ and finally बस यह formula है इसको रट लो यह आपको चाहिए क्या p is equal to 1 by 3 n by v m v bar square यह आपको चाहिए finally अच्छे से diagram निकालना है diagram के बाइद अभी देखो अभी यह steps याद रोको अब देखो यहाँ पर देखो पहले मैंने क्या क्या diagram निकाल लिया diagram में जो हमने container लिया है उसका volume आप L cube ले रहे है area area के लिए क्या ले रहे L square ले रहे उसके बाद मैंने momentum निकाल लिया momentum, initial momentum, final momentum निकाला दोनों को subtract किया तो हमें यह answer मिला momentum उसके बाद मैंने time निकाल लिया इसके बाद next step क्या निकाला हमने time के लिए time निकालने के लिए हमने velocity का formula लिया velocity का formula 2L by Vx बार किया उसके बाद average force is equal to average rate of change of momentum हमने लिया फिर F average निकालने के लिए change in momentum divided by time किया F average is equal to M2 Mvx bar divided by 12 जो formula हमने change in momentum का निकाला था वो put किया then time का formula put किया उसको rearrange कर लिया average force का formula पहले बना लिया ये एक molecule के लिए है ना उसके बाद हमने number of molecules लिया number of molecule 2,3,4 up to यहाँ पर 1 भी लिखा तो भी चलेगा up to N है ना capital N करो चाहे तो इसको capital N करो क्योंकि यहाँ पर मैंने capital N से divide किया है similarly उनके component लिये up to XN तो उसके average velocity हमने निकाली N से divide किया N को इधर shift किया उसके बाद ये जो formula है मैंने average force के formula में use किया number of molecules के लिए number of molecules के जगा पे हमने ये formula put किया उसके बाद pressure का formula लिखा pressure के formula में average force का area का formula put किया LQ V लिखा VX कैसे आए वो भी मैंने आपको बता है उसका formula यहाँ पे put किया and finally हमें ये formula मिला बच्चो चार मास का derivation है इसको very very important करो very very IMP चार मास के लिए आपको definitely पूछा जाता है और इसका जो formula है वो भी बहुत ज़्यादा important है clear है सबको finally finish हो गया dynamic बहुत बढ़ा derivation है है ना ऐसे तो बहुत चारे derivations हमें study करने है बहुत चारे derivations है और उनको में detail में लेने वाली shortcut नहीं और ऐसे ही आप लोग detail में पढ़ोगे इसको नोट्स कहां मिलेंगे कि शोरी नोट्स तो आपको यहीं बेटा PDF इसका आपको मिल जाएगा वो आपको note down करने है और notes note down करें print out मत निकालो एक बार हाथ के नीचे से जाने दो उसको explain one second Sani का NV square परितोष numerical अभी इसके बाद लेने वाली हुमें है ना देखो तो सबको clear है clear है ना सूरज yes ma'am clear है कवस्तूब ओके आगे चलती हूँ मैं एक बार वीडियो आप लोग revise कर लो मतलब देख लो अभी lecture खतम होने के बाद एक बार chapter revise कर लेक्चर revise कर लो तो समझ में आ जाएगा वापीस से है ना अब चलते बेटा परितोष अभी numerical solve करते बेटा देखो पहला numerical अभी display हुआ है चलो आप लोग solve करके बताएंगे numerical देखो क्या है मैं यहां पर बढ़ती हूँ solve करने की कोशिश करो आपको आ रहा है कि नहीं देखो start करो start करो solve करना देखो numerical star करो इसको exercise का numerical है है ना a gas in a cylinder is at pressure P cylinder के अंदर gas लिया है जिसका pressure है P if the masses of all the molecules are made one third of their original value ठीक है and their speeds are double speed double किया है mass one third किया है है ना pressure P लिया है speed double किया है mass one third किया है तो हमें क्या निकालना है resultant pressure then find the resultant pressure मतलब हमें P2 की value निकालनी है बच्चो देखो सबसे पहले बताया क्या है देखो मैं बताती हूँ एक container हमने लिया इस container के अंदर gas लिया है ठीक है gas का pressure कितना दिया है P1 is equal to हम लोग P मान के चलने वाले है फिर हमने क्या किया ये initial stage है this is initial stage उसके बाद उन्होंने क्या बुला आपको कि यहां के जो molecule से उनका pressure P2 हमें निकालना है resultant pressure यहां के जो molecule से ये molecules का mass मतलब M2 हमने क्या किया है one third of M1 किया इसका mass M1 मान के चलो इसकी velocity V1 मान के चलो इसका जो mass है हमने one third किया है and इसकी जो velocity मतलब speed जो है इसको हमने double किया है मतलब V2 is equal to 2V1 किया है ठीक है यह given है आपका this is given what is given P1 is equal to P है M2 is equal to one third of M1 है V2 is equal to 2V1 है and find क्या करना है to find we have to find P2 मतलब resultant pressure resultant pressure यह हमें find करना है यह सब चीज़े change करने के बाद आपका result क्या रहेगा pressure का वो हमें निकालना है तो बचो formula तो हम लोग वही use करने वाले हैं कौन सा formula जो अभी अभी हमने study किया उसी के उपर में numericals ले रही हो P is equal to one third N by V M V square bar है ना velocity है M है N by V है यहाँ पर देखो number of molecules हम ने change नहीं किया है volume भी change नहीं किया है तो N by V change नहीं होगा बस change mass होने वाला है and velocity क्योंकि यह दो ही यहाँ पर change हुई है तो देखो अभी सबसे पहले में P1 के लिए formula लेती हूँ solution अभी start कर रही हूँ है सबसे पहले में P1 के लिए formula लेती हूँ P1 is equal to 1 third N by V will never change it is constant just we change the mass M1 V1 square bar similarly we can write P2 is equal to 1 by 3 N by V M2 V2 square bar तो यह दो values बस हमने change की है इसको मैंने हाथ नहीं लगाया क्योंकि उन्होंने बोला नहीं है number of molecules change की है volume change किया है that is kept constant अब देखो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे मुझे P2 निकालना है तो मैं इसको नाम दे देती हुई equation number 1 इसको मैं नाम देती हुई equation number 2 equation 1 को नहीं 1 को मत करो 2 को क्योंकि मुझे P2 निकालना है तो मैं equation 2 divide by 1 कर लेती हुई है न तो क्या होगा देखो P2 upon P1 is equals 2 P2 कितना है 1 by 3 N V M2 V2 square divide by 1 by 3 ओ, सौरी हां बच्चो, सौरी formula गलत लिखा मैंने है न देखो क्या है 1 by 3 N by V है न, by V है मैंने N V कर दिया था M2 V2 square बार divide by 1 by 3 N by V M1 V1 square bar तो यह इस constant होने की वज़़़़़़ से यह चीज़े cancel हो रही है V भी यहां पे cancel हो रहा है बस यह value बच रही है तो मुझे क्या मिल रहा है देखो P2 upon P1 is equals to M2 V2 bar square divide by M1 V1 bar square okay M2 देखो कितना है M2 है हमारे पास 1 by 3 M1 V2 है G1 As per the given condition V2 कितना दिया है 2 V1 तो क्या बनेगा P2 divided by P1 is equal to 1 by 3 M1 V2 को मैं लिखती हूँ 2 V1 whole square divide by M1 as it is V1 square as it is है ना तो क्या होगा देखो यहाँ पे M1 is equal to M1 M1 cancel यहाँ पे 1 by 3 as it is रहेगा 2 का square बनेगा 4 V1 square divide by V1 square as it is M1 M1 cancel गया बस V1 square बचा है यह V1 square V1 square भी यहाँ पे cancel तो बचता क्या है P2 divided by P1 is equal to 4 divided by 3 ओके यहाँ P1 की value कितनी है P है तो मैं यहाँ पे लिखती हूँ एक मिनी रहाँ यहाँ लिखते है हम लोग P2 divided by P is equal to 4 by 3 अब कहाँ पे लिखू बच्छों इस साइड लिखती हूँ है बच्छों देख लो P2 divided by P is equal to 4 by 3 तो यह P2 is equal to कितना होगा वो P को मैं उदर shift कर रहे है तो कितना बनेगा 4 divided by 3 into P तो यह हमारा final answer this is your final answer यह क्या मिला मुझे this is nothing but the resultant force resultant pressure sorry resultant pressure clear everyone देखो समझ में आए एक बार बता दू यह हमारा final pressure है final container का position यह initial M1 M2 यहाँ पे mass हमने लिया है M2 V2 उसकी conditions यहाँ पे देखे रखे है P1 हमने P लिया है M2 is equal to 1 by 3 M1 लिया है V2 is equal to 2 V1 जो कि already given है हमें तो हमें fine करना था P2 is equal to resultant pressure तो हमने formula वही apply किया जो अभी थोड़ी देर पहले हमने derive किया था formula ठीक है उसके बाद P1 is equal to 1 by 3 N upon V as it is M1 V1 square but P2 is equal to 1 by 3 N by V M2 V2 square but दोनों को मैंने divide किया P2 upon P1 because I want to find P2 value of P2 तो मैंने उसको उपर लिया है P2 divided by P1 1 by 3 N by V यह दोनों cancel हो गए यह formula यहाँ पे बचा M2 की जगह पे हमने 1 by 3 जो given है उसको मैंने put किया है and V2 की जगह पे 2 V1 हमने put किया सभी values cancel होने के बाद final answer हमें 4 by 3 मिलता है P1 की value put की and finally हमें resultant pressure मिलता है P2 is equal to 4 by 3 P जो की हमारा resultant pressure है anyone is having any doubt in this tell me come on people screenshot निकाल लो ने तो बाद में PDF डाउनलोड कर लो है न एक minute let me check yes ma'am all clear teaching is next level Krish Kaustub clear yes ma'am understu Ved very good Ved dynamic gaming simple है question yes very good बेटा आपने solve कर लिया फिर Kaustub simple है good good Paritoš which do we 2V that is given बेटा देखो यहां पर मैं बताती हूँ यहां पर उन्होंने क्या बुला है यह देखो यहां पर their speed are double यह दिया है औरड़ी है speed यहां पर क्या हो रहा है double हो रहा है देखो check करो speed are double तो मैंने क्या क्या V2 double क्या double करने के लिए हम 2 से तव multiply करते हैं न वेश्नवी thank you explain once again मंडे को हमारा 11 का लिक्चर रहेगा बिटा लाइफ मंडे को मंडे टूस्डे वेनस्डे में 11 लेने वाली हूँ and Thursday, Friday, Saturday हम लोग 12 लेने वाले हैं क्रीश पूछो ना क्या क्वेशन है W में भी 2 मतलब explain once again यदर द्यान दो मैं क्या बता रही हूँ यह हमने container में gas लिया है जिसका mass है M1 V1 इसका mass है M2 V2 यहाँ पे condition जो दी है third of their original value वो condition मैंने apply की है बस and then यहाँ पे और क्या बोला है कि mass one third हुआ and velocity double V तो मैंने वही condition apply की formula apply किया M1 V1 M2 V2 बस उसको divide किया है equal जो concepts थी उनको cancel कर दिया है and बस उनकी conditions जो दी थी उनकी values put करके solve करते गई बस इतना ही किया है संजय hope so आपको समझ में आया होगा okay मिहर thanks okay चलो आगे चलते हैं क्रीश आपका doubt क्या है मुझे समझ में नहीं आया बेटा homework अच्छा homework में भी दो okay okay समझ में आया क्रीश yes definitely homework देने वाली हो homework को एक question दे दो दे दूँगी जरूर dynamic में जरूर complete करने वाली हो dynamic gaming mechanical properties होगा बेटा आप third पर concentrate करो मैं जरूर complete करके दूँगी आपका पूरा syllabus complete किया है मैंने commit किया है आपको मैं आप पूरा syllabus complete करवा के दूँगी आपका okay चलो हाँ चलो और एक question लेते हैं इसके उपर बेटा it's 953 हो जाएगा कोई problem में एक question लेते हैं उसका calculation में आपको करवाने के लिए बोलने वाले में इसका screenshot लिया होगा उपसे अपने चलो आगे चलते हैं देखो question क्या है question ठीक से पड़ो इसे के उपर depend है अपना question देखो क्या है बेटा calculate the number of molecules in one liter of a gas calculate the number of molecules in one liter of a gas okay उसके बाद देखो क्या दिया है at NTP if mass of each molecule is 4.55 into 10 raise to minus 25 kg mass दिया है and its RMS velocity at NTP is 350 meter per second atmospheric pressure देखे रखा है P is equal to 1.013 into 10 raise to 5 newton per meter square है और हमें निकालने के लिए बोला है क्या निकालने के लिए बोला है N number of molecules मतलब हमें capital N की value यहाँ पे निकालनी है तो देखो वही formula हमें यहाँ पे use करना है जो जो given है उसको बस लिख लो formula apply करो N की value में आपको आपको formula की values पूट करके बताने वाली हूँ लेकिन final answer lock table का use करके आपको खुद को निकालना है ठीक है lock table तो बच्चो हर रोज use होने ही वाला है hope सो आप लोग lock table लेके बेठे होंगे values भी मैं दे दूँगे आपको lock table की ठीक है देखो अभी सबसे पहले लिख लेते है given given देखो क्या दिया है calculate number of molecules in one liter मतलब one liter हमें यह volume देखे रखा है one liter one liter को हम लोग meter cube में convert कर लेंगे तो क्या आएगा one into ten raise to minus three meter cube इसको meter cube में convert करने के लिए हमें minus three से multiply करना होता है at NTP if mass of each molecule is mass कितना दिया है m is equal to four point five five into ten raise to minus twenty five kg है न and its rms velocity at NTP मतलब v की value आपको देखे रखी है is equal to rms velocity मतलब root mean square होता है आगे का topic अपना वही है तब हम लोग देखेंगे हाँ तो यह कितनी दी है three fifty meter per second three five zero meter per second okay then atmospheric pressure मतलब p की value आपको देखे रखी है हमें one point zero one three into ten raise to five newton per meter square okay देखो हमें find क्या करना है to find we have to find number of molecules number of molecules number of molecules कितने होते है that is equal to n okay तो n की value find करने के लिए हमें formula again we have to use the same formula pressure of an ideal gas कितना है p is equal to one by three n by v m v square bar okay तो यह मुझे n निकालना है तो पहले तो मुझे formula rearrange करना पड़ेगा है ना तो मैं क्या करती हूँ देखो यह सभी terms को मैं inside shift करती हूँ बस n को मैं यहाँ पे रखूंगी तो मुझे क्या मिलेगा n is equal to यह three v को मैंने inside shift किया तो बनेगा three into p into v इस साइड जाने के बाद वो multiply होंगा obviously यहाँ पे यह जो term है इस साइड आने के बाद divide होगी m into v square bar है ना सभी values आपको पता है values put कर दो three p कितना दिया है देखो three into one point zero one three into ten days to five v की value देखके रखिये हाँ wait a minute यह v किसका है this v is for volume this v is for velocity यहाँ पे three 50 मत put करो already मैंने आपको instructions देए थे तो v कौन सा है अपना volume का भी मतलब यह वाला यह वाला v put करना है into one into ten days to minus three है ना divide by mass is given four point five five into ten days to minus twenty five बच्चो लॉक टेबल का यह उस पर कि आप लोग solving स्टार्ट कर दो है ना मुझा answer कमेंट करो चलो फास्ट फास्ट into v square v square मतलब अभी यह velocity आ गई है ना 350 में इसको दो बार लिखती हूँ 350 into 350 ओके आप देखो इसको solve कैसे करेंगे सभी 10 की terms पहले एक जगा कर लो इसको 3 से multiply कर ले ती हूँ 3 3 is a 9 3 बन जा 3 300.3 into 10 की power यहाँ पे 5 है यहाँ पे minus 3 है minus 25 उपर shift किया तो plus 25 बनेगा divide by यह 4.55 capacities into 350 को में थोड़ा arrange करती हूँ कैसे देखो मैं यहाँ पे क्या करूंगी 3.50 point left में shift किया point left में shift किया तो value प्लस से बढ़ती है right में shift किया तो value माइनस से बढ़ती है कितने digit जम किया 1,2 2 digit जम किया तो 10 बनेश टू आएगा plus 2 right में जम करती तो minus 2 आता left में जम किया तो plus 2 आएगा यहाँ भी भी में same करूंगी 3.5 into 10 बनेश टू प्लस 2 clear everyone clear है सबको जल्दी से comment करो clear है value बता दो please okay बरितोष value बता देती हूँ physics शिकने में मज़ा आता है aboy right बेटा I also मुझे भी सिखाने में मरज़ा आता है me too V is equal to 3.25 3.25 नहीं 3.50 है बता 3.50 है वैशनवी हाँ ma'am आप chemistry में chemistry नहीं पढ़ाती वैशनवी correct answer है हो गया आपका good CT के लिए है क्या ये मैं ये CT के लिए भी है जरूर है देखो अभी हम क्या करेंगे इसको n is equal to log table बताओ बेटा अभी 3.039 इन्टू ये कितना हुआ देखो 30 30-3 कितना होगा 27 है न ये 27 होगा and divide by यहाँ पे आएगा 4.55 इन दोनों का अगर मैंने multiplication किया तो वो मुझे मिलता है 12.25 ये कितना मिलेगा 12.25 इन्टू ये 10 दिस टू 4 है न तो यहाँ पे n is equal to तो मुझे मिलेगा 3.039 इसको थोड़ा short कर लेते है मैं क्या करती हूँ देखो divide by 10 की power में बाद में लिकूंगी ये भी आगे का मुझे multiply करना है 4.55 इसको मैं क्या करती हूँ 1.225 करती हूँ तो क्या होगा left में shift करने की वज़े से यहाँ पे 10 raise to 5 बन जाएगा और यह 10 raise to 27 यहाँ पे as it is है तो 27 अगर उपर shift किया तो क्या बनेगा वो that becomes minus 5 है न तो minus 5 उपर shift करने के बाद वो जो value हमें मिलेगी that is equal to 22 है न तो n is equal to बच्चो देखो 3.039 into 10 raise to यह 27 minus 5 नीचे दिख रहा है सर divide by 4.55 into 1.225 तो यह हमें लॉप्टेवल का यूज़ करना पड़ेगा सर नीचे नहीं दिख रहा है ठीक है एक मिनिट है लेट मी चेक तो देखो बच्चो आप इसका screen shot निकाल लो मुझे है न यह उपर लिखना पड़ेगा थोड़ा है न आगे नहीं है न blank slide तो इसका screen shot निकाल लो बच्चो मैं यह side आपके यहां इस side को rough करने जा रही हूँ देखो यहां आप लोग का calculation करोगे actually यह rough किया तो PDF में आईगा नहीं है न which one this यहां पे करो and back यह अच्छा तो देखो यहां पे solve करते चलो values क्या है पले देख लो 3.039 है न then 4.55 देखो 3.039 divide by 4.55 into यहां पे कितना है 10 raise to 27 minus 5 किया था न तो 22 आएगा बस अभी आपको क्या करना है lock table का use करना है यह देखो and 1.225 है गया blank हाँ तो यहां पे क्या आएगा into 1.225 ओके यह हमें n मिला है न n is equal to तो बच्चों देखो n is equal to इसका log आपको लेना है log 3.039 यह माइनस बनेगा minus log 4.55 यह भी माइनस बनेगा minus log 1.225 इसको एक ब्रैकेट में ले लो and into into यहां पे last में 10 raise to 22 आएगा ठीक है इसको solve करेंगे log की values है मेरे पास में बता देती हूँ आपको log देखो क्या है आप लोग log टेबल में सर्च करोगे इसको हाँ में बता देती हूँ log 3.039 इसकी characteristic आएगी 0.0.4827 okay minus यहां पे आएगा 0.6580 minus 0.80881 है ना यह हमें log की values मिल रही है into यह 10 raise to 22 as it is अब अगर मैं इसको add करती हूँ यह सभी values अगर मैं add subtract करती हूँ तो मुझे final answer मिलता है bar 1 bar 1 का ही मतलब minus 1 होता है 0.7366 into 10 raise to 22 इसका मुझे anti-log लेना है anti-log लेने के बाद ही नमारा answer complete होगा bar 1.7366 anti-log का table निकाल के आप लोग देखेंगे पहले pause करके खुद solve करने की कोशिश करते जाओ जबी देखोगे n is equal to यहाँ पर क्या आएगा bar 1.7366 का anti-log हमें मिलता है 5.453 into यहाँ पर यह bar 1 को हम लोग 10 raise to minus 1 करेंगे bar 1 को ऐसे लिखा जाता है इसका anti-log यह मिलता है into यह 10 raise to 22 यहाँ पर change नहीं होगा तो हमें यहाँ पर n क्या मिलेगा n is equal to 5.453 into 22 में से एक गया तो 21 बचता है तो यही बच्चों हमारा final answer है n is equal to 5.453 into 10 raise to 21 these are the number of molecules number of molecules understand everyone ऐसे आपने solve किया है ठीक है तो यह हमारा यह हमारा यह question था उसका solution आपको वहाँ पर मिल गया ठीक है तो देखो बच्चों यह आज का topic है hopes आपको समझ में आया होगा अगर किसी को कुछ doubt है तो comment section में comment जरूर करे सब को समझ में आया है एक बार जल्दी से मुझे comment करो सब को समझ में आया टेस्टों में लेने वाली हो है ना जेए साथी पना है दिपक जेए साथी पना है CET के लिए भी है जेए के लिए भी है सब को clear है 31 students life only है आज कम हो गए students कम है are young very good बट जितने भी पढ़ रहे अच्छा पढ़ रहे बेटा physics के लिए आपको hard work बहुत लगेगा hard work की जरूरत है है ना practice की जरूरत है आज जाए ओके तो बच्चो रूखे यहां पर तो होपसो आज का topic आपको समझ में आया होगा बच्चो अगर कुछ समझ में नहीं आया है fast or I slow or I जो भी कुछ फिर गया होगा जरूर दे और अगर कुछ भी topic समझ में ना आये तो comment section में comment जरूर करे वीडियो अगर अच्छा लगे तो उसको like करे चैनल को subscribe करे आज हम यही पर रुपते हैं सबको good night and bye bye